आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि फ्रूट और जेम्स जो होते हैं उन्हें हम प्रिजर्व किस चीज़ के थ्रू करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है स्मोकिंग, सेकंड है हीटिंग, थर्ड ऑप्शन है ऑयलिंग और फोर्थ ऑप्शन है एडिंग शुगर। तो दोस्तों अगर हम बात करें जेम्स की, ठीक है, तो अगर फ्रूट्स की बात करें या फिर जेम्स की हैं तो इसको हम प्रिजर्व कर रहे हैं, मतलब कि इसको हम बचा के रख रहे हैं किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, मतलब कि ये जैम जो होता है वो ऐसा बनता है, जैम के पूरे बॉटल्स रहती हैं जो फ्रूट से बनता है और वो कुछ मंथ तक चलता है। तो ऐसा इसके अंदर क्या डला हुआ रहता है दोस्तों, इसके अंदर डली हुई रहती है शुगर, ठीक है। तो वो जो शुगर रहती है, शक्कर रहती है, उस प्रेजेंस उसकी प्रेजेंस की वजह से इसके अंदर कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं आ पाते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म का क्या मतलब होता है कि जो बैक्टीरिया हो गए, फंगस हो गई, ठीक है, ये अगर उसके अंदर नहीं आ पाएगी मतलब वो हमारी चीज़ क्या है, अच्छी है और वो ख़राब नहीं हुई है। वेयर अगर इसमें शुगर नहीं होगी तो इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ जाएंगे जिसकी वजह से वो प्रिजर्व्ड नहीं रहेंगे और ख़राब हो जाएंगे। और उसके साथ साथ हम कह सकते हैं कि ये जो शुगर होती है ये सिर्फ मतलब प्रिजर्व ही नहीं करती है, ऑल्सो ये जैम को फ्लेवर भी देती है। देयरफॉर हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है, किसके थ्रू प्रिजर्व होते हैं, शुगर को ऐड करने के थ्रू। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।